दोस्तों, क्या होगा अगर सरकार अनलिमिटेड पैसा छाप दे? क्या देश की सारी गरीबी दूर हो जाएगी? क्या देश के सारे लोग अमीर हो जाएंगे? तो आपको बता दें, जिम्बाब्वे देश के गवर्नमेंट ने सेम यही डिसीजन लिया और उन्होंने अपने देश में अनलिमिटेड पैसा छाप दिया। और उन्होंने ये सोचा कि अनलिमिटेड पैसा छापकर देश के सारे कर्जे चुका देंगे और देश में कोई गरीब नहीं रहेगा, सारे लोग अमीर हो जाएंगे। लेकिन जब उन्होंने ऐसा किया तो आप उस समय की इस तस्वीर को देखिए। अब आप ये सोच रहे होंगे कि वहाँ का हर एक आदमी अमीर हो गया होगा, लेकिन आपको नहीं पता ये बच्चा इतना सारा पैसा लेकर के सिर्फ एक ब्रेड का पैकेट खरीदने जा रहा है। यानी कि वहाँ पे एक ब्रेड की कीमत ही इतनी महंगी हो गई कि वहाँ पे छापे गए पैसे की कोई कीमत ही ना रही। यानी कि अगर सरकार अनलिमिटेड पैसा छापती है तो उसका नतीजा होगा देश में महंगाई, और तो और उन पैसों की कोई वैल्यू ही ना रहेगी। तो अब आपके मन में ये ख्याल आ रहा होगा कि आखिर सरकार पैसे छापती कैसे है और इस पैसे को किस चीज से बनाया जाता है। तो आज के इस वीडियो में ये सारी जानकारी लेंगे कि पैसा किस चीज से बनता है और कैसे प्रिंट किया जाता है, वो सारा प्रोसेस जानेंगे इस वीडियो में। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मैं शुभम, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल shuja7362 पे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले फैक्ट्री में कॉटन्स के बड़े बड़े बंडल आते हैं और अब इस कॉटन के बंडल को अच्छे से मैश कर दिया जाता है। प्रॉपर अच्छे से मैश हो जाने के बाद उस कॉटन को पानी के एक बहुत बड़े ड्रम में डाला जाता है ताकि इससे बनने वाले नोटों में जान आ जाए और उसकी स्ट्रेंथ बढ़ जाए। और फिर उसमें से सारे पानी को निकालने के बाद उसे एक मशीन में डाला जाता है जो कि उस सारे मिक्सचर को दबा दबा कर पेपर बना देता है। अब दोस्तों, आपने देखा होगा इंडियन currency पर गांधी जी का वाटर मार्क होता है। अब वही वाटर मार्क currency को बनाने में सबसे पहले लगाया जाता है। अब एक तरफ मशीन में वाटर मार्क पेपर पे चढ़ता है और दूसरी तरफ उसी पेपर का बड़ा सा रोल बनता रहता है। उसी बड़े से रोल में से पेपर का कुछ सैंपल इंस्पेक्शन टीम ले जाती है ताकि चेक कर पाए कि पेपर में कोई गलती तो ना हो रही है। अब उस बड़े से रोल को तीन भाग में कटिंग कर लिया जाता है जिससे उन्हें आगे का प्रोसेस इजी रहे। अब दोस्तों, आपने देखा होगा नोटों पर होलोग्राम लगे होते हैं जिसको हम तार भी कहते हैं, और ये हर नोट में अलग अलग रंग के होते हैं और ये होलोग्राम वाटर मार्क के बाद नोटों के ऊपर लगा दिया जाता है। अब इसके बाद पेपर का विजुअल इंस्पेक्शन होता है जो कि कंप्यूटर के जरिए किया जाता है और ये पेपर इंस्पेक्टर अच्छे से चेक कर लेते हैं कि नोटों पर लगाया हुआ वाटर मार्क और होलोग्राम ठीक है या नहीं। अब उसके बाद उस पेपर का रोल इस मशीन के ऊपर लाया जाता है जो कि छोटे-छोटे टुकड़ों में काट देती है। अब इसके बाद इस पेपर के रोल को printing एरिया में भेज दिया जाता है। दोस्तों, जब इस पेपर को printing एरिया में पहुंचाया जाता है तब वर्कर उन पेपर को उठाकर printing मशीन में डालता रहता है और printing मशीन एक एक करके पेपर को बाहर भेजती रहती है। दोस्तों, printing सेक्शन में भी नोट तीन प्रोसेस से होकर गुजरते हैं। जैसे कि पहले पेपर ऑफसेट printing से होकर गुजरते हैं। जैसे कि ये देखिए, ये मशीन 50 यूरो का नोट छाप रही है और इसमें रेड और ग्रीन कलर यूज होते हैं, इसीलिए मशीन में ग्रीन और रेड कलर डाले जाते हैं। अब क्वालिटी इंस्पेक्टर ये चेक करता है कि currency पर डाला गया कलर कहीं ज़्यादा लाइट या फिर ज़्यादा डार्क तो नहीं हो गया है। अब इसके बाद नोट जाते हैं सिल्क स्क्रीन printing में। अब जैसे कि इस नोट पे 2000 लिखा गया है, जो हर एक एंगल से अलग-अलग कलर का दिखता है और दूसरे एंगल से उसका कलर चेंज होते रहता है और ये चीज सिल्क स्क्रीन printing में की जाती है। अब फाइनली लास्ट printing होती है इंटैग्लियो printing. अब इस printing में नोट के ऊपर टेक्सचर प्रिंट किए जाते हैं, जिससे आप नोटों पर हाथ लगाते हो तो आपको पता चलता है कि नोट पर कुछ लिखा गया है। इस तरह के स्ट्रक्चर इंटैग्लियो printing पे लगाए जाते हैं। अब printing के बाद नोटों को कटिंग मशीन में भेजा जाता है। यहाँ पर नोटों को प्रॉपर साइज में काट दिया जाता है और फिर इस नोट को अच्छे से पैकिंग करके बड़े-बड़े कंटेनर के साथ अलग-अलग बैंकों में भेज दिया जाता है और जो नोट यहाँ पे खराब हो जाते हैं उन्हें आरबीआई के पास भेज दिया जाता है। फिर बाद में उसे कटिंग करा के फिर दोबारा से नोट में छाप दिए जाते हैं। तो दोस्तों, आप अपने सवाल हमें comment में पूछ सकते हैं और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करना ना भूलें। जय हिंद।